कोटा बूंदी में कांग्रेस को लगेगा करारा झटका या बीजेपी कर पाएगी जीत दर्ज, ये तमाम सवाल सभी के जहन में उठ रहे हैं। राजस्थान की लोकसभा चुनावों में वर्तमान हालातों को देखते हुए ये लगातार कयास लगाए जा रहे हैं कि इस बार राजस्थान में इन छह सीटों पर मुकाबला तगड़ा होने वाला है या फिर मुकाबला रोचक रहने की संभावना है। दरअसल कांग्रेस ने राजस्थान में बाईस सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे, जबकि नागौर सीट और सीकर सीट से गठबंधन आरएलपी और माकपा के लिए कर लिया। साथ ही कांग्रेस ने कल बांसवाड़ा से भी अपने प्रत्याशी के रूप में अरविंद डामोर को उतारा है। और और आपको बता दें कि बीजेपी से mahendra jeet singh malviya इस बार अरविंद डामोर के सामने चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं बीजेपी ने पच्चीस सीटों पर उम्मीदवार घोषित किए और इस बार बाड़मेर जैसलमेर पर मुकाबला बेहद ही रोचक होने वाला है, क्योंकि बाड़मेर जैसलमेर से ravindra singh bhati के निर्दलीय ताल ठोक देने से अब नामांकन दाखिल करने के बाद अब दोनों पार्टियों के लिए मुश्किलें बढ़ गई हैं। राजनीतिक समीकरणों की माने तो चूरू, सीकर, कोटा, बूंदी, नागौर, बांसवाड़ा और बाड़मेर सीटों पर मुकाबला कड़ा या रोचक रहने वाला है। और बाड़मेर सीट की बात करें तो कल भाटी की नामांकन सभा ने सभी की नींदों को उड़ा दिया है और बीजेपी और कांग्रेस दोनों पार्टी के उम्मीदवार kailash chaudhary और umedaram beniwal को ये सोचने के लिए मजबूर कर दिया है कि ये दोनों भाटी के सामने चुनावी रण में टिक पाएंगे भी या नहीं। यदि बात करें चूरू से तो चूरू से राहुल कस्वां, कोटा से prahlad gunjal और बाड़मेर से umedaram beniwal को चुनावी मैदान में उतारा है, जो कि दूसरे पार्टी से आए हैं। तो वहीं बीजेपी ने बांसवाड़ा सीट से कांग्रेस से आए mahendra jeet singh malviya को इस बार चुनावी मैदान में उतारा है। और जिस तरीके से लगातार त्रिकोणीय मुकाबला लगातार देखने को बन रहा है, उससे कहीं ना कहीं अब जो है दोनों ही पार्टियों के लिए मुसीबतें बढ़ रही हैं, क्योंकि बाड़मेर जैसलमेर हॉट सीट माने जाने वाली सीट से इस बार ravindra singh bhati निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। हालांकि देखने वाली बात यह होगी कि जहां जहां त्रिकोणीय मुकाबला बन रहा है और लगातार जितने ज्यादा मुकाबले रोचक हैं, कड़े हैं, उनका चुनाव परिणाम क्या आने वाला है ये तो केवल चार जून को ही इसका फैसला हो पाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Punjab Kesari Rajasthan, मेरे अनिलिजा के साथ। नमस्कार।